Hello everyone, you are welcome to best notes tutorial. और आज हम बात करने वाले हैं संविधान के पार्ट टू के बारे में। कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे कुछ समितियां थी इसमें, उनके जो आ, लीड कर रहे थे उस समिति के जो अध्यक्ष थे उनके बारे में बात करेंगे। तो जो सबसे पहले हम बात करें कि संविधान जब शुरू हुआ तो उसका एक बैकग्राउंड था कि कहाँ sir कहाँ से वो आ, उसकी प्लानिंग शुरू होती है। तो बेसिकली जो स्टार्टिंग होती है इसकी स्टडी वो होती है रेगुलेटिंग एक्ट रेगुलेटिंग एक्ट 1773 से। इनके बीच के जो मींस की जो रेगुलेटिंग एक्ट के बीच में क्या हुआ था या मींस उसमें आ, कौन सी जो चीज़ें थी बताई गई थी उनके बारे में हम बाद में थोड़ा डिटेल में भी जानेंगे, लेकिन अभी हमें बस एक खाका तैयार करना है जानने के लिए सारी चीज़ें। उसके बाद पिट्स इंडिया एक्ट आया था 1784 में। तो ये इसी तरह से पूछा जाता है कि 73 फिर 84 में कौन सा एक्ट आया था, या इस तरह से पूछा जाएगा कि जो पिट्स इंडिया एक्ट था वो कब आया था। उसके बाद कुछ चार्टर आए थे जो कि सबसे पहले 86 में, फिर 93 में, 13, 13 के बाद 33 और फिर 53। तो ये आपके कितने चार्टर हो गए? 5 आपके चार्टर यहाँ पर हो गए। और उससे पहले कितने? दो आपके एक्ट थे। उसके बाद फिर से ये एक्ट हैं, अधिनियम या एक्ट आप कुछ भी बोल सकते हैं। अधिनियम मीन्स एक्ट ही होता है। तो भारत शासन जो अधिनियम आता नाइन एटीन फिफ्टी एट, ये भी इम्पोर्टेंट है, इसको भी हम देखेंगे क्योंकि ये जो फिफ्टी सेवन की जो क्रांति हुई थी, मूवमेंट हुआ था, रेवोल्यूशन हुआ था, तो उसमें क्या था कि फिफ्टी सेवन के बाद जो भारत का पूरा जो सिस्टम था, गवर्निंग सिस्टम था, वो किसके अंडर में चला गया था? क्वीन के अंडर में चला गया था। तो ये एक इम्पॉर्टेंट हो जाता है। उसके बाद आता है भारतीय परिषद एक्ट 1861, ये तीन साल बाद आया था। उसके बाद भारतीय परिषद अधिनियम 92 आया था। फिर भारतीय, तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर भारतीय वर्ड का यूज कब के किसके बाद होने होना शुरू हुआ, भारत या भारतीय फिफ्टीन एटीन फिफ्टी एट के बाद में। उसके बाद जीरो नाइन में आया था। फिर भारत शासन अधिनियम जो आया था वो 1919 में आया था। और फिर उसके बाद इम्पोर्टेंट जो है वो है आपका भारत सरकार का अधिनियम 1935, जो कि कॉन्स्टिट्यूशन का काफ़ी बड़ा हिस्सा जो है वो 1935 से है और आज तक भी वो बने हुए हैं। तो यहाँ पर जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो आपके यही चार है। पहला है आपका 73, फिर 80, 84, 58 और 35। तो इनको हम बाद में जानेंगे। अब इसके साथ में कुछ समितियां हैं, ये आप लोगों को याद करनी है।
पहला है आपका जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसका जो हेड था वो थे आपके डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, सभी लोग जानते हैं, इसीलिए बोला जाता है कि जो लिखा गया है संविधान वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा लिखा गया है। लेकिन साथ ही साथ वहाँ पर काफ़ी सारी समितियाँ थी। अगर हम अस्थाई, जो अस्थाई अध्यक्ष थे वो थे आपके डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। जो अस्थाई सदस्य बने, अध्यक्ष बने, वो थे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो आपको ध्यान रखना है कि अगर पूछा जाए कि संविधान के अस्थाई अध्यक्ष कौन थे तो आपके हैं सच्चिदानंद सिन्हा, और अगर अस्थाई अध्यक्ष पूछे जाएं तो वो होंगे आपके डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। उसके बाद है आपका संघ संविधान समिति जो थी वो जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे, उनके अंडर में बनी थी। और प्रांतीय संविधान समिति, देखिए अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि जो तीन समितियाँ थी वो किसके आ, अंडर में थी, वो थी उनके हेड कौन थे, वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। पहला था प्रांतीय संविधान समिति, दूसरे कौन है अल्पसंख्यक परामर्श समिति, और तीसरा कौन सा है मूल अधिकार समिति। तो ये तीन, प्रांत, अल्प और मूल, अल्पसंख्यक, मूल अधिकार समिति और प्रांतीय संविधान समिति, ये तीनों किसके अंडर में है, सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब उसके बाद है झंडा समिति जो है वो किसके आ, उसमें है, तो ये जेबी कृपलानी के, जेबी कृपलानी इसके अध्यक्ष थे। झंडा समिति में कई बार फिर से कंफ्यूजन हो जाता है क्योंकि अस्थाई और अस्थाई की बात होती है। आ, तो जो परमानेंट बने थे वो कौन थे आपके, जेबी कृपलानी थे, ध्यान दीजिए। और ये क्या थे आपके झंडा समिति जो स्थायी अस्थाई बनी थी वो बनी थी आपकी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो आप लोग अब इसको अगर आप याद करने का तरीका बताता हूँ कि अगर आप लोगों को इसको याद करना है तो आप लोग क्या करेंगे कि थोड़ा सा सेंटर में, सेंटर में क्योंकि जो ड्राफ्ट बन रहा है उसी के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें बनेंगी, तो आप सेंटर में इस तरह से बना लीजिए, राइट। और जो यहाँ पे आप एक फ्लैग बना लीजिए, ठीक है, ये फ्लैग आपका, और बाकी चीज़ें कौन सी हैं, एक आप गोला बना लीजिए यहाँ पे इस तरह से, और चीज़ों को उनके अंदर लिख लीजिए, जैसे कि ड्राफ्ट, यहाँ पे आपने लिख लिया ड्राफ्ट या प्रारूप समिति, यहाँ पे आप प्रारूप लिखेंगे। यहाँ पे आपने झंडा बनाया तो झंडा पे आप किसका नाम लिखेंगे, जेबी कृपलानी का, तो आप लिखेंगे जे बी, ठीक है। तो जेबी कृपलानी क्या थे आपके स्थायी सदस्य थे। एक चीज़ और लिखेंगे आप, जैसे आप लिखेंगे प्रांत, अल्प, अल्पसंख्यक की बात हो रही है यहाँ पे, माइनॉरिटी की बात हो रही है, और उसके बाद आ रही आ, आएगा आपका मूल, मूल अधिकार। तो तीन आपने लिख लिए। इसके बगल में आप क्या करेंगे, यहाँ पे आप लिख लेंगे पटेल, मीन्स वल्लभ भाई पटेल जी के पास ये था। तो ये एक तरह से आपका पिक्चराइजेशन हो जाएगा। इसे आप बड़े ध्यान से देखेंगे तो जब आप कभी भूल गए तो आपको याद आएगा कि ओके झंडे में मैंने क्या चीज़ लिखी थी, जेबी कृपलानी लिखी थी। और नीचे मैंने यहाँ पर तीन चीज़ें लिखी थी, प्रांत, अन्य और आ, मूल सिद्धांत लिखे थे। तो किसका है, पटेल के हैं। ओके, तो मूल, तो आप प्रांत, अन्य, अल्पसंख्यक और मूल, तीन चीज़ें आपने एक साथ लिखी थी। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर क्या है, मूल जो लास्ट में आ रहा है आपका, मीन्स मूल अधिकार, फंडामेंटल राइट्स, तो फंडामेंटल में भी टल आ रहा है, ऑलराइट, और आपका मूल में भी फंडामेंटल भी, भी क्या आ रहा है, पटेल आ रहा है, लास्ट में टी ट और ल आ रहा है। तो इस तरह से आपको याद रहेगा यहाँ पे। ऑलराइट, तो झंडे का आपको याद हो गया है। उसके बाद जो चीज़ें बचती हैं वो लोग आप याद कर सकते हैं। तो तीन चीज़ें जो हैं इंपॉर्टेंट वो आप लोगों को याद हो जाएगी। अगर देसी रियासत के का भी यहाँ पर आप बना सकते हैं कि जैसे आप लिख लीजिए देसी, तो देसी क्या था, आ, देसी क्या होती है आपकी, एक शराब भी होती है। और आपने आपको पता ही है कि जैसे नेहरू जी थे वो आ, अंग्रेजियत के क्या थे, शौकीन थे, तो शराब से आप रिलेट कर सकते हैं, ओके, कि नेहरू जी के बारे में उसे रिलेट कर सकते हैं आप लोग, ऑलराइट। तो इस तरह से आप लोगों को लगभग सारी चीज़ें याद हो जाएंगी यहाँ पे। अब आती है बात कि ये इनसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो प्रथम वाचन हुआ था, द्वितीय वाचन हुआ था और तृतीय वाचन हुई थी, मतलब सिटिंग बैठी थी संविधान बनाने के लिए। तो आप लोग देखिए कि सबसे पहले क्या था आपका 4 नवंबर को, तो आप पहले तो यहाँ पे देखिए ओके कि सभी क्या हो रहे हैं, नवंबर में ही हो रहे हैं। चार तीनों को अगर आप देखेंगे नवंबर, नवंबर और नवंबर, क्योंकि ये नवंबर में ही आ, सिटिंग होती थी। अब देखिए कि पहला क्या है, 4 नवंबर है आपका, फिर आपका है 15 नवंबर और फिर है आपका 14 नवंबर। इसके बाद आपका 48, इस तरह से आप बनाएंगे इसको 48 और 49, क्योंकि फाइनल किस में होता, 49 में, 47 में आपका क्या हुआ था, जो उसके 2 साल बाद आपकी संविधान बना था फ्रीडम के बाद। तो आपको इस तरह से एक डिजिट जो होती है, डिजिट आसानी से याद रहती है। आपको पता रहेगा कि मैंने 4, 15, 40, 14 लिखा था, 48, 48, 49 लिखा था। ऑलराइट, इस तरह से आप लोगों को याद रहेगा। अब अब यहाँ लिखना है आपको 9 एंड 17 और फिर ये लिखना है आपको 26। तो देखिए आप लोग थोड़ा सा इसमें यहाँ तो आप लोगों को पता चल जाएगा दो दो दिन का गैप हो रहा है और यहाँ आपका फाइव डेज़ का था। पहली जो सिटिंग थी वो सबसे लंबी थी, फाइव डेज़ की थी, बाद में आपका दो दो दिन का गैप था। तो आपको एक इस तरह का चार्ट बना लेना है, फर्स्ट, सेकंड और थर्ड करके। तो इससे आपको दो चीज़ें हैं, लिखी हुई चीज़ क्या होती है हम भूल जाते हैं, तो और जो चीज़ हमें पिक्चराइजेशन हो जाता है जिस चीज़ का, वो चीज़ हमें याद रहती है। तो आप इसे बार बार थोड़ा सा प्रैक्टिस करेंगे, इस तरह से आप लोग एक तीन लाइन खींचेंगे, फिर आप बताएंगे कि ऊपर क्या लिखा था हमने, फोर लिखा था आपने, फिर क्या लिखा था, फिफ्टीन लिखा था, फिर क्या लिखा था, सिक्सटीन। अब क्योंकि दो दो दिन का गैप हुआ था, ओके, तो नीचे वाले में दो दिन का गैप था, तो फिफ्टीन का आपका क्या हो जाएगा, सेवनटीन हो जाएगा। ऑलराइट, मीन्स यहाँ पे वैसे तो नवंबर से अक्टूबर है, आप ध्यान दीजिए, लेकिन आप लोगों को कहीं ना कहीं हमें सिर्फ डिजिट याद करनी है। ऑलराइट, ये मत सोचिए कि सिर्फ दो ही दिन की सिटिंग हुई थी, लेकिन यहाँ पे आप लोगों को क्या होगा, अगर दो डिजिट एग्जैक्टली याद हो जाएंगी तो डेफिनेटली आपका 99% आपका क्वेश्चन बन जाता है। तो ये फिर से हट गया, तो यहाँ पर मैंने लिखा था फोर और फिफ्टीन और फोर्टीन, ओके, तो यहाँ से आपका फिफ्टीन से क्या हो गया है, सीधे आप आगे चलेंगे तो ये सेवनटीन हो गया और यहाँ आपका सिक्सटीन हो जाएगा और इधर आपका forty eight, forty eight, forty nine हो गया और यहाँ हमें पता था कि यहाँ पे पाँच का गैप था तो नाइन हो गया। तो एक मैथमेटिकल हिसाब आप लोगों के पास आ जाएगा। ये नवंबर था और यहाँ आप लोग छोड़ सकते हैं और इसमें तो आप लोग देख ही सकते हैं कि नवंबर नवंबर है, ये बस एक में ही अक्टूबर है बीच में, बट इतना ध्यान रखने की ज़रूरत नहीं है। बस जितना आप प्रैक्टिस कीजिए, तीन लाइनें खींचिए और देखिए कि कितना कितना आप लोगों को याद रह पाता है। होपफुली आप लोगों को ऑलरेडी ये सारी चीज़ें याद हो गई वीडियो देखते देखते, लेकिन अब प्रैक्टिस आपके हाथ में है, जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे चीज़ों को फिक्स करते हुए चलना है। इसके बीच में मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं कि क्या होता है, कई बार हम पढ़ते तो हैं, अब तीन महीने हमने स्टडी की है, तीन महीने, लेकिन हमने क्या किया है, सिर्फ अपना जो मटेरियल है उसे इकट्ठा किया है, तो उसके बाद आपको फिर उसे पढ़ना है, याद करना है। तो आप डेली जो डे वाइज आपको क्या करने हैं, नियरली आपके हंड्रेड फैक्ट्स आप लोगों के क्या होने चाहिए, याद हो जाने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप बहुत सारे आपके फैक्ट अगर आप देखेंगे कि ऑटोमेटिकली याद होते चल रहे होंगे। तो इस तरह से हमें कोशिश करनी है कि डेली हमारे हंड्रेड फैक्ट्स याद हो जाएंगे। अब चलते हैं कि जो संविधान की प्रस्तावना है उसके बारे में देखते हैं। तो इसे आप लोग पढ़ सकते हैं जो पीडीएफ आप लोगों के पास में है। इसके बाद हम आगे चलते हैं, संविधान की विशेषताएं। ये आपके सिलेबस में दे रखा है कि संविधान की विशेषताएं जो हैं वो एग्जैक्टली यही वर्ड यूज़ किया गया है, तो इसलिए आप इसको आप बहुत ध्यान से इन सारी चीज़ों को याद रख लीजिए। एक तो ये रिटन है और बहुत ही ब्रॉड है, रिटन है, लिखित है, विस्तृत है, जनता का अपना संविधान मीन्स ये जनता को समर्पित है। और इसमें कुछ वर्ड याद याद आपको याद रखने हैं कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य की स्थापना की बात की गई है। उसके बाद है कि इसमें प्रस्तावना दी गई है जिसमें इसके बारे में सारी चीज़ें हैं। अनेक स्रोतों से तैयार किया गया संविधान है, मीन्स बहुत जगह स्रोत हमें लिए गए हैं, सोर्सेज, बहुत सोर्सेज से, बहुत देशों के संविधान से, कॉन्स्टिट्यूशन से इसे लिया गया है। हम इसके बारे में आगे पढ़ेंगे कौन सी चीज़ कहाँ से आई है। संविधान को सर्वोच्च माना गया है सारी चीज़ों से। मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य भी बताए गए हैं। मौलिक अधिकार और मौलिक कर्तव्य दोनों की बात की गई है। राज्य की नीति निर्देशक, निदेशक सिद्धांत भी इसमें बताए गए हैं। संसदीय शासन व्यवस्था है, इसके बाद हम बात करेंगे इसके बारे में। संघात्मक संविधान है परंतु एकात्मक प्रणाली की ओर झुकाव है इसका। संघात्मक मतलब कि जो पूरा हमारा देश है वो आपका क्या है, संघ से मिलकर बना हुआ है, विभिन्न संघों से मिलकर बना हुआ है। उसके बाद है कठोरता व लचीलेपन का समन्वय, काफ़ी ये कठोर भी है और लचीला भी है। स्वतंत्र, तो इसी तरह से क्वेश्चन आ सकता है कि क्या ये बहुत कठोर है या काफ़ी लचीला है, तो दोनों चीज़ों का इसमें समन्वय है। स्वतंत्र न्यायपालिका रखी गई है, न्यायिक पुनरावलोकन भी दिया गया है। द्विसदनीय विधानमंडल है इसमें, तो ध्यान दीजिए द्विसदनीय विधानमंडल है। इकहरी नागरिकता है। अब आप लोगों को लग रहा होगा कि किसी देश में क्या दो नागरिकता भी होती है, दो तरह की नागरिकताएं होती हैं, तो बहुत सारी जगह ऐसा है। यहाँ सिर्फ नागरिकता एक ही नागरिकता होती है पूरे भारत की। इसमें हम वयस्क मताधिकार का प्रयोग करेंगे। संयुक्त निर्वाचन प्रणाली है। अल्पसंख्यकों, अनुसूचित जातियों और पिछड़ी जातियों और कबीलों का को, को संरक्षण दिया गया है। जैसा कि हमने, अगर मैंने कल जो वीडियो बनाया था तो आप लोग एक बार ज़रा कमेंट में लिखिए, इसी में मुझे पता चल जाएगा कि जो अनुसूचित वर्ड से आपको कौन से भाग में बताया गया है अनुसूचित, ठीक है, तो आपको ध्यान है या नहीं है, जो ट्रिक है वो कौन से भाग में है, वन टू थ्री फोर फाइव। कल मैंने आप लोगों को एक ट्रिक बताई थी किस उसमें अनुसूचित जो है वर्ड यूज हो रहा था, किस भाग में यूज हो रहा था। सामाजिक समानता की स्थापना की बात की गई है। स्वतंत्र निर्वाचन आयोग और नियंत्रक, महालेखा परीक्षक और लोकसभा आयोग, ये सारे इसके पार्ट पार्ट हैं। एक राष्ट्रभाषा की व्यवस्था की गई है। राष्ट्रभाषा और जो हिंदी है वो उसे एक कनेक्टिंग लैंग्वेज की जगह प्राप्त है। कल्याणकारी राज्य की स्थापना का आदर्श है। विश्व शांति और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा का समर्थक इसे बताया गया है और कानून का शासक बताया गया है।
सॉरी, यहाँ पर मैंने आप लोगों को कहा कि भाग आपको बताना है, भाग नहीं, आपको अनुसूची बतानी है। कल मैंने आपको बारह अनुसूचियों के बारे में बताया था। अनुसूचियां हम ऑलरेडी कल कर चुके हैं, होपफुली आप लोगों को याद हो गई होंगी। यहाँ पे है आपका शिक्षा का जो अधिकार अधिनियम है 2009, ये आपके सिलेबस में है, तो इसे एक बार देख लेते हैं पूरा। तो जो शिक्षा का अधिकार अधिनियम है 2009, इसके बारे में देख लेते हैं कि इसमें क्या-क्या चीज़ें बोली गई हैं। यह सुनिश्चित करता है कि 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को बुनियादी गुणवत्ता युक्त निःशुल्क। तो क्वेश्चन आता है कि कौन से जीरो से चौदह क्या होता है, या सात से चौदह होता है, आठ से चौदह होता है, इस तरह के आपके पास ऑप्शन होंगे। तो आपका होगा चौदह साल तक के बच्चों को निःशुल्क शिक्षा क्या करनी है, उपलब्ध करवानी है। समाज के कमजोर वर्ग के बच्चों के लिए शिक्षा उपलब्ध कराने के लिए विशेष उपबंध भी किए गए हैं। बच्चों के अभिभावक की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए यहाँ पर एक चीज़ और है कि एक विद्यालय प्रबंधक समिति, आप लोगों को एसएमसी इसे बोला जाता है, तो विद्यालय प्रबंधक समिति जो है वो गठित की जानी चाहिए। तो ये किसका, किसके अकॉर्डिंग है, ये है आपका शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009। यहाँ पे जो छात्र शिक्षक अनुपात है वो मानक निर्धारित किया गया है, यह अनुपात है वन और फोर्टी का, जबकि जो हमारे आ, शिक्षा के जितने भी आ, आयोग हुए हैं उन्होंने इसे 130 का या 120 का दिया है। तो हम इन चीज़ों को अभी पढ़ेंगे, जो हमारे आयोग हैं उनको एक बार हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। अभी मैंने आप लोगों को शॉर्टकट में ये दिया है कि जिससे आपको कम से कम लिस्ट याद हो जाए। तो मैंने आप लोगों को बहुत ही एक साइकोलॉजिकल तरीके से तैयारी करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप लोगों को एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखना है कि जिस तरह से आप लोगों को जो चीज़ें दी जा रही है आप उन्हें कीजिए। जैसे आपका फंडामेंटल क्लियर होंगी सारी चीज़ें, कुछ लिस्ट आप लोगों को याद हो जाएंगी, क्योंकि जो आ, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम होता है आप लोगों को सभी को पता है, सब बड़े हैं कि वो बहुत इजी नहीं होता है उसे निकालना, कोई छोटा है चाहे बड़ा है कंपटीशन, तो उसे एक तैयारी के साथ हम निकाल सकते हैं। तो आप डेफिनेटली उसे निकालेंगे। तो आप लोग लोगों को अगर मैं कोई लिस्ट आप लोगों को देता हूँ, कोई पीडीएफ देता हूँ, तो आपका आपकी जिम्मेदारी है कि जो चीज़ें मैं आप लोगों को याद करवा रहा हूँ वो ठीक है, लेकिन कहीं ना कहीं आप लोगों की जिम्मेदारी है कि उन चीज़ों को आप याद करेंगे। जहाँ पर दिक्कत आती है आप लोग पूछ सकते हैं। शिक्षकों के पद की कुल क्षमता के टेन परसेंट से अधिक कम नहीं होने चाहिए। तो जो आपके दस परसेंट का है आपका शिक्षकों के पद की बात की गई है। बच्चों को शारीरिक दंड प्रवेश के दौरान बच्चों या उनके अभिभावकों की स्क्रीनिंग करने, कैपिटेशन फीस लेने और विद्यालयों विद्यार्थियों को विद्यालय से निष्कासित करने को प्रतिबंधित किया गया है। देखिए ये बहुत बड़ी बात है जो कि आज गवर्नमेंट स्कूल की आ, हम कहें कि जो सिचुएशन है उसके पीछे ये रूल भी बहुत बड़ी बड़ी बात है कि आप बच्चों का स्क्रीनिंग नहीं करेंगे या बच्चों को दंड कुछ नहीं बोल सकते हैं या कैपिटेशन फ़ीस नहीं लेनी है। चलो फ़ीस की बात तो नहीं होनी चाहिए, लेकिन आ, बच्चों को आप मीन्स स्कूल से नहीं निकाल सकते। तो मीन्स टोटल फ्रीडम है बच्चे के पास कि पढ़ो तो पढ़ो, ना पढ़ो तो आ, कोई ज़रूरत नहीं है, मीन्स कोई प्रेशर नहीं होना चाहिए बच्चे के ऊपर। अब बात करते हैं जनगणना, चुनाव कार्य, आपदा राहत कार्यों के अतिरिक्त अन्य कार्यों के लिए शिक्षक की नियुक्ति पर प्रतिबंध लगाया गया है। ध्यान दीजिए तीन कार्य जो हैं वो इंपॉर्टेंट बताए गए हैं, जनगणना, चुनाव कार्य और आपदा राहत कार्य। ये तीन कार्य ही शिक्षक की शिक्षक को दिए जाते हैं उसके पढ़ाने के अलावा। बिना समुचित मान्यता के किसी विद्यालय का संचालन एक दंडनीय अपराध घोषित किया गया है। अगर किसी विद्यालय में मान्यता नहीं है तो उस वो भी एक क्या है, दंडनीय अपराध है। कानून के क्रियान्वयन पर निगरानी रखने के लिए राष्ट्रीय बुनियादी शिक्षा आयोग का गठन का प्रावधान है। तो जो राष्ट्रीय बुनियादी शिक्षा आयोग है वो किसके अंडर में किया जाएगा? वो किया जाएगा आपके शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अंडर में। इस तरह की चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है। नेक्स्ट आते हैं सहायता प्राप्त सरकारी सहायता न पाने वाले निजी विद्यालयों को भी अब प्रवेश स्तर पर प्रारंभिक कक्षा में प्रवेश की 25% सीटें हैं। तो आप लोगों को जैसा पता होगा कि जो प्राइवेट स्कूल होते हैं उनमें भी लगभग 25% बच्चे क्या होंगे आप लोगों के उसके आसपास के वंचित बच्चों के लिए आरक्षित रखनी होगी। ऐसे बच्चों की पढ़ाई का खर्च सरकार वहन करेगी। मीन्स जो 25% सीट्स होंगी उनको क्या किया जाएगा, आ, सरकार उसका खर्च देगी। इस अधिनियम के तहत फर्स्ट अप्रैल 2010 से बच्चों की मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 लागू हुआ था। 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को स्कूली शिक्षा प्रदान करना, करना केंद्र एवं राज्य सरकार के साथ साथ माता पिता संरक्षक जैसी भी स्थिति हो बच्चे को शिक्षा का अवसर प्रदान करेंगे। तो यहाँ पर एक चीज़ आ जाती है कि 6 से 14 यहाँ पर स्पेसिफाइड है। तो अगर आपके पास में 0 से 14 है, ठीक है, तो और ऑप्शन इस तरह से हैं कि अगर 6 से 14 है तो आप 6 से 14 को ही आंसर लेंगे, क्योंकि 0 से यूजुअली क्या है, बच्चे जो स्कूल जाने की एज डिफाइन की गई है वो सिक्स ईयर है गवर्नमेंट के लिए, तो सिक्स टू फोर्टीन आप आंसर चूज़ करेंगे। उसके बाद है आपका सूचना का अधिकार अधिनियम, ये भी आपके सिलेबस में है।
सर्वोच्च न्यायालय ने ईशर ऑयल लिमिटेड बनाम हेल्थ उत्कर्ष समिति वाद में अनुच्छेद 21 के अंतर्गत सूचना के अधिक, अधिकार को सम्मिलित किया है। तो ध्यान देना है आपको कि एक तो आप लोगों को ये याद हो, हो जाएगा कि इसमें जो अनुच्छेद 21 है उसके अंतर्गत सूचना के अधिकार को सम्मिलित किया गया है। इस दिशा में सरकार ने अक्टूबर 2005 में कदम उठाते हुए सूचना अधिकार अधिनियम पारित किया है, परंतु वर्तमान में यह कानूनी अधिकार है। तो ध्यान दीजिए कि जो सूचना का अधिकार है यह एक आपका क्या है, कानूनी अधिकार है। दूसरी चीज़ ये है कि किस केस के बाद ये हुआ था, तो ये आपका था ईशर ऑयल लिमिटेड बनाम आपका हेल्थ उत्कर्ष समितिवाद के आ, के बाद ये जो सूचना का अधिकार अधिनियम था इसको आ, लाया गया। इसका उद्देश्य जन संबंधी मामलों में पारदर्शिता को बढ़ाना। तो ये होता है कि जब भी हम सूचना के का अधिकार कहीं लगाते हैं तो उसमें हमें सारी चीज़ें पता चल जाती हैं उस डिपार्टमेंट के बारे में, उनके वर्किंग के बारे में। तो इसलिए यहाँ पे हम पारदर्श पारदर्शिता को बढ़ाना इसका क्या है, एक मेन मोटो है। सार्वजनिक जीवन में भ्रष्टाचार को रोकना है। यह अधिनियम नागरिकों को प्रशासन के सभी स्तरों पर सूचना हासिल करने के लिए व्यवहारिक अधिकार प्रदान करता है। यह विधेयक काफ़ी विस्तृत है और यह केंद्र, राज्य, स्थानीय सरकारों, सार्वजनिक प्राधिकरणों, सरकारी अनुदान प्राप्त संस्थानों पर लागू होता है। तो ध्यान दीजिए, तीन चीज़ें, तीन चार चीज़ें केंद्र और राज्य के स्थानीय सरकार कोई भी हो, जैसे अगर आप विलेज लेवल पे देखें, कॉरपोरेशन लेवल पे देखें, तो सारी जगह आप लोगों को क्या करना है, आ, आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। इसमें कुछ चीज़ें और हैं कि आप लोगों को ध्यान देनी है, इसको आप ध्यान से देखिए क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बनेंगे कि थर्टी डेज़ के अंदर आप लोगों को क्या करना है, वो चीज़ आपको उसका आंसर मिल जाना चाहिए। और अगर आप उस अपील अधिकारी के जवाब से संतुष्ट नहीं है तो आप 90 डेज़ का टाइम आप लोगों को, फिर आप केंद्रीय सूचना आयोग को दूसरी अपील कर सकते हैं। पहले आप 30 डेज़ के लिए वेट करेंगे, 30 डेज़ आप लोगों को मिलते हैं। इसलिए किसी भी कार्यालय से प्रा-, सूचना प्राप्त करने के लिए इच्छुक व्यक्ति अंग्रेजी, हिंदी अथवा उस क्षेत्र की राजभाषा में डाक द्वारा स्वयं या ईमेल द्वारा संबंधित जन सूचना अधिकारी से आग्रह करता है। अगर 30 दिन के अंदर सूचना नहीं मिलती है, प्रार्थी उस जवाब से संतुष्ट नहीं है, तो वह पहली अपील के 30 दिनों के भीतर अपील अधिकारी से कर सकता है और अपील अधिकारी को अपील मिलने के 30 दिनों के भीतर उस निर्णय को लेना होता है। तो आप बस दिमाग मोटा-मोटा ध्यान रख लीजिए कि इसमें थर्टी थर्टी डेज की बात की गई है। अगर तब भी वो संतुष्ट नहीं है, अपील अधिकारी से भी वो संतुष्ट नहीं है, तो फिर नाइन्टी डेज के बीच में क्या कर सकता है, अ, केंद्रीय सूचना आयोग को दूसरी बार लिख सकता है। तो आपको ध्यान रखना है बस एक चीज़ कि 30 दिनों के अंदर की बात कही है, 30 दिनों के बाद की बात नहीं कही है, अंदर की बात की गई है, ठीक है। मीन्स 30 दिनों में ही उसे कहना होता है। यहीं से बस इतना ही क्वेश्चन बनेगा।
अगर ये देखते हैं कि अगर अपील उसे प्राप्त होती है और अगर उस टाइम लिमिट से ज़्यादा हो गई है तो उसको पर, पर डे कितना ढाई सौ रुपये क्या करना है, जुर्माना पड़ेगा उस अधिकारी को जहाँ से आप ले रहे हैं। और सेवा नियम के तहत अनुशासनिक कार्यवाही भी होगी, मीन्स उसके ऊपर कार्यवाही होगी। तो जो अगर हम आ, सिर्फ बात करें कि चीज़ों के बारे में कि कितना कितना है, तो आप डिजिट याद रख लीजिए, क्योंकि ये डिजिट ही आप लोगों को पूछी जाएंगी और इसी तरह से क्वेश्चंस बनते हैं। अब आ जाते हैं संसद की रचना। जो संसद की संरचना है, मैंने आप लोगों को एक चीज़ और बताई थी, जैसे ही फॉर्मूला यहाँ पे लिखूँ तो आप लोगों को पता हो जाना चाहिए कि जो हम मैंने कहा है सरल, तो सरल का जो फॉर्मूला है वो आप लोगों को बिल्कुल याद हो जानी चाहिए कि 80 और 81। इस तरह से आप लोगों को अनुच्छेद भी चीज़ों को देखते ही याद हो जानी चाहिए। जैसे अगर आप लोग जितनी बार आप राष्ट्रपति लिखेंगे तो आप लोगों को पता था कि 52 वहाँ पर था, ओके। उसके बाद अगर हम उपराष्ट्रपति बोले या राज्यपाल का कितना था, तो सारी चीज़ें आप लोगों को याद हो जानी चाहिए। तो चलिए यहाँ से फिर से देखते हैं कि जो राष्ट्रपति है, यहाँ पे एक तरफ आपका लोकसभा है, फिर दो दो हिस्से हैं राज्यसभा। क्या आप बता सकते हैं कि जो संयुक्त बैठक वाला जो आपका अनुच्छेद है वो कौन सा है? आप लोगों को, आप लोग लिख सकते हैं नीचे, क्योंकि इससे थोड़ा सा एक्टिविटी हो जाएगी। निर्वाचित जो सदस्य होते हैं वो 543 हैं और यहाँ कितने हैं, 233 हैं। और मनोनीत जो सदस्य हैं वो कितने हैं आपके 2, और यहाँ जो मनोनीत है वो कितने हैं आपके 12। तो लोकसभा में कितने हैं 2, राज्यसभा में कितने हैं 12। अब अगर आप कभी-कभी भूल जाते हैं कि राज्यसभा में कितने मनोनीत सदस्य हैं, तो राज्यसभा आप लोगों को खुद ही बताएगी कि राज्यसभा जैसे हम लिखते हैं ना, और राज्यसभा तो ये 21 हो गया, और आपको हिंदी में लिखना है तो, तो आप इसको बस आगे कर दीजिए तो आपको ये 12 बन जाएगा। तो आप लोगों को, आप लोगों के पास 12 आप लोगों को मिल जाएगा कि 12 यहाँ पे होते हैं, ऑल राइट, और यहाँ से आप 1 हटा देंगे तो 2 बन जाएगा। तो इस तरह से आप बस डायग्राम आप काफ़ी बार पाँच छः छः बार आप इसे बनाइए कि राष्ट्रपति यहाँ लिख लिया आपने, दो इस तरह से कीजिए, लोकसभा हो गया, यहाँ राज्यसभा हो गया, निर्वाचित सदस्य और मनोनीत, निर्वाचित मनोनीत, तो यहाँ पे फाइव फोर्टी थ्री और तो टोटल हो गया आपके फाइव फोर्टी फाइव और यहाँ हो गया आपके टू फोर्टी फाइव। ओके, उसके बाद आता है आपका अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और समितियाँ बनती हैं, संयुक्त बैठक और, और लोकसभा। तो यहाँ पे आपका नीचे जाएंगे आप, उपसभापति और सभापति, उपसभापति और समितियाँ होती हैं। अब कुछ चीज़ें हैं आपकी, जैसे कि संसद की प्रश्न प्रक्रिया और और चीज़ें भी इसमें हम देखेंगे। अभी काफ़ी सारी चीज़ें रह रखी हैं, उनको हम डिस्कस करते हैं। बाकी उसके बाद हम वन लाइनर इसके करेंगे तो आपका जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और याद करते हुए चलिए, क्योंकि अगर आप याद नहीं करेंगे चीज़ों को तो एक ही साथ आप लोग दस दिन में, पंद्रह दिन में याद सारी चीज़ें नहीं होंगी। अभी आप लोगों के पास तीन महीने बहुत अच्छा समय है, तो हम पूरी अच्छी तैयारी करेंगे। फिर हम जियोग्राफी और हिस्ट्री शुरू करेंगे इसके बाद, तो आपको इन चीज़ों के लिए कम टाइम मिलेगा, ये सिर्फ आपको रिवीजन करने हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।